Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, हमारे देश में हेपेटाइटिस बी के जो इन्फेक्शन है, हर साल करीब 10 लाख लोग इससे इन्फेक्टेड होते हैं और इस समय एक डेटा के मुताबिक अभी इंडिया में कम से कम 4 करोड़ लोग हैं जिनको हेपेटाइटिस बी की बीमारी है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हेपेटाइटिस बी होता क्या है, इसके लक्षण क्या होते हैं, शुरुआती क्या लक्षण होते हैं जिसकी पहचान करके आप इस बीमारी को पकड़ में पा सकते हैं, साथ के साथ इसका इन्वेस्टिगेशन, इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि हेपेटाइटिस बी क्या होता है। तो फ्रेंड्स, हेपेटाइटिस बी जहां पर भी आपको हेपेटो वर्ड मिलता है, hepato is always related to your liver, तो लिवर को हिपैटो बोलते हैं। और जहां पर भी आइटिस वर्ड आ जाता है दैट इज इन्फ्लामेशन, मतलब आपके लिवर यानी आपके जिगर के सूजन, जिगर की इन्फ्लामेशन को हेपेटाइटिस बोला जाता है। अब ये बी वर्ड क्यों लगा हुआ है? हमारे शरीर में कई तरह के वायरल इन्फेक्शन हो सकते हैं, जैसे कि करंट अभी जो वायरल इन्फेक्शन हो रहा है, कोरोना, ये भी वायरस है। हमारे शरीर में चिकन पॉक्स है, वो भी एक वायरस है, पोलियो वायरस है, एड्स वायरस है, बहुत तरह के वायरल इन्फेक्शन ह्यूमंस को हो सकते हैं। तो उसी में से एक जो इन्फेक्शन होता है, हेपेटाइटिस का इन्फेक्शन होता है। तो हमारे शरीर में हेपेटाइटिस चार तरह के हो सकते हैं, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C और हेपेटाइटिस ई। जो हेपेटाइटिस बी होता है ये ह्यूमंस में और मंकीज में दोनों के लिवर को अफेक्ट करता है। हेपेटाइटिस बी एक बहुत ही घातक इन्फेक्शन होता है क्योंकि इसका जो वायरस होता है वो इंसान के शरीर के बाहर भी कम से कम 7 से 10 दिन तक जिंदा रह सकता है। इसीलिए हेपेटाइटिस बी के वायरस को एड्स के वायरस से भी ज़्यादा खतरनाक बताया जाता है। तो फ्रेंड, जो हेपेटाइटिस बी होता है आपके शरीर में किससे फैल सकता है हम जानते हैं। तो ये हमारे शरीर में फैल सकता है ब्लड से, सलाइवा से या सीमन से। लेकिन हमारे शरीर में ये इन्फेक्शन किसी के साथ खाने से, किसी के साथ हैंडशेक करने से, किसी के साथ कपड़े शेयर करने से, किसी के साथ आ, रहने से ये सारे जो इन्फेक्शन होता है हमारे शरीर में नहीं आता है। सिर्फ 3 मोड ऑफ ट्रांसमिशन होते हैं, सीमन, स्पूटम यानी सलाइवा और ब्लड। तो सबसे ज़्यादा जो देखा जाता है इसका जो ट्रांसमिशन होता है वो कैसे होता है, ये अगर मदर को इसका हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन है तो ये बच्चे में जाता है और ये 90% केसेस में यही रीज़न बन के आता है। इसके अलावा अगर सर्जिकल जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं यूज़, स्पेशली अगर हम हॉस्पिटल्स की बात करें तो वहाँ पर किसी हेपेटाइटिस बी के पेशेंट का अगर ब्लड किसी को ट्रांसफ्यूज़ कर दिया गया उन केसेस में हो सकता है, या उसी इन्फेक्टेड नीडल से आपको इंजेक्शन लगा दिया गया उसमें हो सकता है, या ब्यूटी पार्लर के जो प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे कि आपने टैटू लगवाया या आपने कोई और ट्रीटमेंट कराया, हेयर ट्रीटमेंट कोई करवाया, उसमें आपकी प्रिकिंग वगैरह हुई उसी नीडल से, तो उसमें हो सकता है। तो बहुत सारे रीज़न होते हैं, लेकिन आपका ब्लड इन्वॉल्व होना चाहिए, आपका सलाइवा या आपका सीमन।
तो फ्रेंड्स, आपको शायद पता नहीं होगा कि जो अमिताभ बच्चन, जो मेगा स्टार जिनको बोला जाता है, वो भी हेपेटाइटिस बी सर्वाइवर हैं। उनको ये इन्फेक्शन हुआ था 1982 में जब वो घायल हुए थे और उनको ये इन्फेक्शन हुआ था ट्रांसफ्यूज़न के थ्रू। जिनका ब्लड उनको चढ़ाया गया था, बहुत ही अनफॉर्चुनेट ये था कि उसको हेपेटाइटिस बी था और इस तरह से उनको हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन आ गया था। लेकिन वो एक हेपेटाइटिस बी सर्वाइवर भी हैं, हेपेटाइटिस बी के साथ वो टीबी के सर्वाइवर भी हैं। तो इसका मतलब सिर्फ यही हुआ कि हेपेटाइटिस बी के साथ भी आप एक नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं। ज़रूरी यह है कि पूरी जागरूकता आपको रहे। तो इसीलिए इंडिया में 28 जुलाई को, हर साल 28 जुलाई को हेपेटाइटिस बी अवेयरनेस कैंपेन चलाया जाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हेपेटाइटिस बी के बारे में ये है कि जो इतने लोग इससे इन्फेक्टेड हो रहे हैं उसका कारण क्या है। उसका कारण सिर्फ यही है कि 1 से 4 महीने का समय लग जाता है आपके अंदर इसके सिम्टम्स आने में। आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपको इन्फेक्शन है। एक अगर आपको अभी इन्फेक्शन आ गया आपके शरीर में तो आपको 4 महीने तक कोई सिम्टम्स ही नहीं आएंगे और 4 महीने में आप कितने लोगों को वो इन्फेक्शन दे चुके होंगे। इसीलिए हेपेटाइटिस बी के रोकथाम के बहुत सारे उपायों के बावजूद भी हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन बढ़ता जा रहा है। तो हेपेटाइटिस बी दो तरह का होता है, एक होता है अक्यूट, एक होता है क्रॉनिक। जैसे ही हमारे शरीर में कोई भी इन्फेक्शन आया, हेपेटाइटिस बी का वायरस जो कि एक डीएनए वायरस होता है, हमारे शरीर में आया, तो हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी होती है इतनी स्ट्रांग होती है कि 70% लोगों में वो नॉर्मल जो भी वायरल प्रॉब्लम्स होती है उसको क्रिएट करने के बाद बॉडी उस वायरस को शरीर से बाहर निकाल देती है। तो 70% लोगों के अंदर हेपेटाइटिस बी का सिर्फ अक्यूट इन्फेक्शन हुआ, चीज़ों मतलब प्रॉब्लम्स उसको आई और उसके बाद वो फ्री हो गया उस वायरस से। लेकिन 30% लोग ऐसे होते हैं जिनके अंदर वो वायरस शरीर में ही रह जाता है और शरीर के अंदर रह करके आपके लीवर को डैमेज करने लगता है। तो अगर आपके अंदर शरीर के अंदर हेपेटाइटिस बी का वायरस कम से कम 6 महीने से ज़्यादा रुका हुआ है, तब आपको ये क्रॉनिक इन्फेक्शन यानी क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी कॉज करेगा। इसके अंदर आपका जो लीवर होगा उसके अंदर या तो सिरोसिस कॉज करेगा, जिसके अंदर जो लीवर के सेल्स होते हैं वो डैमेज हो जाएंगे, या लीवर कैंसर कॉज कर सकता है। ये बहुत बड़ा फैक्टर है और ये बहुत बड़ा रीज़न बन के आता है डेथ्स का। तो फ्रेंड्स, अगर 70% लोगों में ये आउट हो जाता है, सिर्फ 30% लोगों में रहता है, तो बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अपने लक्षणों पर एक नज़र बना के रखने की ज़रूरत होती है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं इसके लक्षण क्या होते हैं। तो जो हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन होता है, आपको जब होता है तो सबसे पहले आपको एक एनोरेक्सिया जैसे लगेगा, भूख नहीं लगेगा, क्योंकि लीवर आपके भूख से संबंधित सभी एंजाइम्स को रिलीज़ करता है, तो आपको भूख नहीं लगती है। आपका जो यूरिन है वो डार्क कलर का होने लगता है, आपको शरीर में कहीं कहीं पीलापन या बहुत ज़्यादा खारिश होने लगती है क्योंकि बाइल्स बढ़ने लगते हैं आपके शरीर में।
बहुत ज़्यादा थकावट, जॉइंट्स में पेन, फटीग होने लगता है, वेट लॉस आपका हो सकता है, जॉन्डिस यानी पीलिया जैसे सारे सिम्टम्स आपके शरीर में आने लगेंगे, लिवर का साइज़ बढ़ सकता है। तो बहुत सारी कंडीशन जो जॉन्डिस से मिलती जुलती हैं वो भी हेपेटाइटिस बी में देखने को मिलती हैं। कई बार पेशेंट को नौजिया या वॉमिटिंग यानी उल्टी करने का मन होगा या उल्टी हो जाएगी, या खाना खाने के बाद हमेशा एक रेचिंग जैसे सेंसेशन उसको होती रहेगी, जैसे लगता है उबाकी से लेते रहेगा और हर वक्त थोड़ा सा काम करने के बाद वो थक जाएगा। तो ये सारे सिम्टम्स होते हैं। और कई बार राइट साइड में यानी लिवर साइड में आपको दर्द महसूस हो सकता है, पेट सूजा हुआ सा लगेगा, पेट निकलता हुआ सा लगेगा। छोटे बच्चों के अंदर स्पेशली जो चेस्ट होती है वो दबती चली जाती है और पेट निकलता चला जाता है हेपेटाइटिस बी के केसेस में। और क्योंकि इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है एक से लेकर चार महीने तक का है, तो बहुत ज़्यादा लोगों में इन्फेक्शन फैलता चला जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके इन्वेस्टिगेशंस क्या क्या होती हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको डाउट लगता है या आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं पूरा एग्जामिनेशन करने के बाद, तो आपका एक टेस्ट कराया जाता है जिसको बोलते हैं H S B A जी। ये जो एंटीजन होता है हेपेटाइटिस बी का एंटीजन होता है, इसका टेस्ट कराया जाता है। अगर ये पॉजिटिव आता है तब इस कंफर्मेशन होती है कि आपको हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन है। इसके अलावा लिवर की अल्ट्रासाउंड भी कराई जाती है, उसमें भी उसका साइज़ बढ़ा हुआ आ सकता है या लिवर सिरोसिस के केस में साइज़ कम होता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं हेपेटाइटिस बी का क्या इलाज होता है। हेपेटाइटिस बी पहली चीज़ तो ये है कि एक जेनेटिक बीमारी नहीं होती है, लेकिन ये बीमारी आपके खून से दूसरे को जा सकती है। स्पेशली मदर्स के अंदर जो प्रेगनेंसी में है, प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले ही उनको इसका इन्वेस्टिगेशन कराना चाहिए। हेपेटाइटिस बी का टेस्ट सभी प्रेग्नेंट महिलाओं में होता है, लेकिन प्री प्रेगनेंसी में, प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले ही आपको H S B A जी का टेस्ट ज़रूर करा लेना चाहिए। और ज़्यादातर सभी डॉक्टर, सभी जो जो भी क्लिनिक्स होते हैं यहाँ पर इसका टेस्ट कराया जाता है, जैसे कि मदर से बच्चे के अंदर इसका इन्फेक्शन ना पहुँचे। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें ट्रीटमेंट की, तो उसका जो एलोपैथिक ट्रीटमेंट होता है, जो वायरस होता है उसको नेगेटिव करने का कोई इलाज नहीं होता है। जो डैमेज लीवर के कारण लीवर का हो रहा है ड्यू टू द वायरस, तो वो ही इसको मैनेज किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की। तो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट जो इसका होता है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है और इस ट्रीटमेंट को आप अपने किसी भी इलाज के साथ भी कैरी ऑन कर सकते हैं। सबसे पहली मेडिसिन की बात करते हैं। सबसे पहली मेडिसिन जो कि हेपेटाइटिस बी के केसेस में मोस्टली दी जाती है वो है सल्फर। सल्फर दिया जाता है फ्रेंड्स ऐसे केसेस में जहां पर आप बहुत सारी दवाइयां लेकर के आए हो, क्योंकि हेपेटाइटिस बी का इलाज होम्योपैथी में लोग आने से पहले बहुत तरह से इलाज लेकर के आते हैं, तो उन केसेस में हम सल्फर देते हैं। सल्फर के अंदर पेशेंट को हर रोज़ सुबह सुबह मोशन के लिए फीलिंग आएगी, भाग करके उसको सुबह आँख खुलती है उसको मोशन पास करने के लिए जाना होगा। शरीर में पीलापन, शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत तरह से चकत्ते से पड़े हुए होते हैं।
और इसको एक इंटरकरेंट मेडिसिन की तरह भी यूज़ किया जाता है। तो सल्फर को हम 200 पोटेंसी में देते हैं हेपेटाइटिस बी के केसेस में। इसके अलावा नेक्स्ट एक मेडिसिन है, वो मेडिसिन है थूजा। थूजा दिया जाता है ऐसे केसेस में जहां पर जो वायरस है बहुत ज़्यादा क्रोनिक कंडीशन हो गई, बहुत समय से आपके शरीर में वो वायरस है और उसके कारण आपका जो डाइट है वो बिल्कुल ख़राब हो चुका है, आपकी जो हेल्थ है वो डैमेज हो चुकी है, तो ऐसे केसेस में हम थूजा दे सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट मेडिसिन है नक्स वामिका। नक्स वामिका उन केसेस में बहुत इफेक्टिव है जहां पर हेपेटाइटिस बी के पेशेंट्स के अंदर हिस्ट्री होती हो अल्कोहल लेने की, बहुत लंबे समय से उन्होंने अल्कोहल लिया हो और उनका पेट अब बिना कोई लैक्सेटिव, बिना कोई स्टिमुलेंट लिए उनका पेट साफ नहीं होता हो। स्टूल पास करने के लिए वो जाते हैं, बहुत देर तक वॉशरूम में बैठे रहते हैं, पूरी तरह से पेट साफ नहीं होता है, वापस आते हैं, फिर उनको लगता है कि अभी जाना चाहिए। तो ऐसे केसेस में नॉन फिनिश जो सेंसेशन होती है, ऐसे केसेस में नक्स वामिका बहुत अच्छा काम करती है। नक्स वामिका को हम थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नक्स वामिका के अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन आती है, वो है कैल्केरिया आर्स। कैल्केरिया आर्स को देते हैं इन्फेंटाइल लिवर और इन्फेंटाइल स्प्लीन के केसेस में, जहां पर लिवर के साथ साथ स्प्लीन भी अफेक्टेड हो गई, जिसको हम प्लीहा बोलते हैं, तो उसमें भी अगर आ गया है असर तो उसके केसेस में हम कैल्केरिया आर्स को देते हैं। कैल्केरिया आर्स को मोस्टली हम थ्री एक्स पोटेंसी में देते हैं। तो नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, वो है चेलिडोनियम और कार्डस मेरियनस। इन दोनों मदर टिंचर्स को हेपेटाइटिस की कोई भी समस्या अगर आपको होती है, लिवर सिरोसिस हो रहा है, हेपेटाइटिस हो रहा है, हेपेटोमेगाली हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लम जिसमें आपका लीवर संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो रही है या इवन पाचन संबंधी कोई समस्या आपको हो रही है, तो वहाँ पर भी आप चेलिडोनियम के मदर टिंचर को और कार्डस मेरियनस के मदर टिंचर को ले सकते हैं। अगर आपकी प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा ही है, पैथोलॉजी बहुत एडवांस हो चुकी है, तो उनके केसेस में आप मेरिका सेरीफेरा के मदर टिंचर को भी यूज़ कर सकते हैं। तो तीन मदर टिंचर्स यानी चेलिडोनियम का मदर टिंचर, कार्डस मेरियनस का मदर टिंचर और मेरिका सेरीफेरा का मदर टिंचर्स को आपको हेपेटाइटिस बी के केसेस में लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मैंने मेडिसिन बताई, these are only the front line medicine जो मोस्टली हेपेटाइटिस बी के केसेस में दी जाती हैं, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि यही मेडिसिन है जो आपको अपने हेपेटाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए लेना है। आपका जो हेपेटाइटिस बी का ट्रीटमेंट होगा वो आपकी पूरी केस टेकिंग पे, आपकी हिस्ट्री टेकिंग पे, आपकी फैमिली हिस्ट्री पे, आपको किस तरह से सिम्टम्स आ रहे हैं, आपकी एज क्या है, आपका वेट क्या है, इन सारी चीज़ों पे आपका ट्रीटमेंट डिपेंड करेगा। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी हेपेटाइटिस बी के बारे में। जाते जाते मैं यहाँ पर एक बात ज़रूर बता देना चाहती हूँ, जो लोग भी मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं कि जो हेपेटाइटिस बी होता है, ऐसे पेशेंट के साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं करें। ऐसा देखा जाता है कि जो हेपेटाइटिस बी के पेशेंट होते हैं उनके अंदर इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है, बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव हो जाते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि ऐसे लोगों के साथ उठने बैठने से, ऐसे लोगों के साथ शेयर करने से, खाना शेयर करने से या पानी शेयर करने से ये प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उनके साथ नौकरी में या शादी विवाह में या समाज में बहुत तरह से डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव होता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि ये जो बीमारी होती है ये ऐसे फैलती ही नहीं है। सामाजिक दूरी नहीं बनाना है आपको किसी भी हेपेटाइटिस बी के पेशेंट्स के साथ।
तो फ्रेंड्स, आपको इतना एम्पैथी ज़रूर रखना चाहिए ऐसे पेशेंट के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर आपका यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। और अगर आप मेरे साथ टेलीफोनिक कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो क्लिनिक के नंबर seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, याद रखें, बिना अपॉइंटमेंट बुक किए आप इस नंबर पर कॉल नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपका नंबर हमारे पास रजिस्टर्ड नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हों, साथ के साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें जैसे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Wishing a very good health. Thanks for watching.